ओम सिरी गनेशाय नमदोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है मेश रासी वालू अब आपको भगवान शूरदेव कैसिरवास से 23 जुलाई से 29 जुलाई याने किन 7 दिनों में मिलने वाली हैं बहुत बड़ी तूफानी ख़बर बहुत बड़ी खुसकबरी मिलेगी आपको 23 जुलाई से 29 जुलाई याने किन 7 दिनों में क्योंकि भगवान शूरदेव की किरपा से इन 7 दिनों में सूरे का सुभयोग, कारश शिद्योग, शर्वात शिद्योग, एक धन्योग और दो राज्योग बन चुका है जिसमें कि आपको सुब समाचार और बड़ा सर्प्राइज मिलेगा और पांच बड़े परिवर्तन होंगे जिससे आपकी किसमत चमक जाएगी, या दोस्तों कौन कौन शी बड़ी खुसकबरिया हैं और कौन कौन से पांच बड़े परिवर्तन हैं, बड़ा सर्प्राइज कौन सा हैं और सुब समाचार कौन से हैं इस वीडियो के माद्यम से वही बताएंगे 23 जुलाई से 29 जुलाई तक का शंपोन शटी कराशी फल इस वीडियो के माद्यम से हम आपको पताने बाले हैं कि आपको इन साथ दिनों में किस प्रकार गिरेन अक्षत्रों की चाल एक अच्छे समय का निर्मान करेगी कौन कौन शे बड़ी खुशकबरियां मिलेंगी आपको शंपोन शटी कराशी फल सुरू चैन्ट तक पूरा वीडियो देखना जैंदोस्तों बहुत महत्मपोन वीडियो हैं पूरा वीडियो देखेंगे तो लाब आपको वश्य मिलेगा वीडियो का अग भगवान सुरेदेव के आश्रवास से आपकी राशी वालों के लिए 23 जुलाई से 29 जुलाई यानिकिन 7 दिनों का यह महत्मपोन समय दोस्तों यह समय कामकाज को लेकर कुछ शकारात्मक यात्रा का प्लान बनेगा जो आर्थिक रूप से आपके लिए बहुती लाबदाइक साबित होगी शंतान संबंदी किसी विसेश कारे के संपन होने से आपको राहत महसूस होगी तथा कारे को उर्जा के साथ पूरा करने का आपका जजबा भी बना रहेगा दोस्तों इस समय परिवारिक वाता वरन अनुशाशित तथा शकारात्मक रहेगा किसी सदस्य के विवा सम्मंदी अच्छा प्रस्ताब भी आ सकता है दोस्तो आप अपने कार्य को योजना बद्ध वे उचित तरीके से क्रम बद्ध करके निपटाते चलें अवस्य ही आपको सफलता प्राप्थ होगी दोस्तो साथ साथ कुछ समय से चली आ रही समस्या रिष्टेदारों वे परिवार के लोगों के सयोग से हल होगी जिसकी वज़े से आप अपने आपको बहुत ही अधिक तनाव मुक्त महसूस करेंगे दोस्तो साथ साथ विदेश में जाकर अध्यन करने के लिए प्रियासरत विध्यारतियों को अल्प प्रियास से ही सफलता मिल जाएगी दोस्तो साथी साथ आप महसूस करेंगे कि किसी भी विपरीत परिस्तिती में आपका पूरा परिवार कंधे से कंधा मिलाकर आपके साथ खड़ा है इसलिए अपने परिवार को प्रात्मिक्ता पर रखना आपके लिए आवशक है घर के बड़े बुजुर्ग तथा वरिष्ट व्यक्तियों के साथ भी कुछ समय व्यतित करना घर के माहुल को और अधिक खुसनमा बनाएगा इसलिए घर के बड़े बुजुर्गों के साथ और वरिष्ट व्यक्तियों के साथ कुछ समय आप अपना अवश्य ही व्यतित करें दोस्तो परिवार के सदस्यों को आप से कु निविश करने के लिए भी उत्तम है आर्थिक इस्तिती को मजबूत करने में अपना पूरा ध्यान के इंद्रित रखें दोस्तों साथी साथ आप अधिकतर समय आत्म मंथन तथा एकांत वातावरण में व्यतीत करने का प्लान करेंगे इस से आपको काफी उल्जनों से निजा पाने संबंदी हल प्राप्थ होंगे तथा अपने अंदर एप प्रत्यासित संतोस वे उर्जा का संचार आप महसूस करेंगे दोस्तों साथी साथ यह समय फिजूल खर्ची पर नियंतर करना आपके लिए आवश्चक हैं रुपए पैसे के मामलों में किसी पर भी आँख विश्वास ना करें, घर के वरिष्ट, व्यक्तियों की सलाकी और हेलना करने से आपको नुक्सान हो सकता हैं विद्यहर्ती तथा युवा वर्ग, हास परियास तथा मरोरंजन संस्मंदित वंवसाय के कारणरू में पढ़कर अपने कैरियर के साथ समझोता ना करें, घर में अचानक ही कुछ रिस्तेदारों के आने से विवस्ता थोड़ी बिगड सकती है साथ ही खर्च की भी अधिकता रहेगी दोस्तों साथी साथ यह समय भूमी वहन आदी के लिए करजा लेने के लिए योजनाई बनेगी परंतु आप चिंता ना करें यह धीरे धीरे आसानी से चुकता भी हो जाएगा किसी नज़्दी की मित्र के साथ गलत फैमिया उत्पन हो सकती है बहतर होगा कि संबंद खराव होने जैसे इस्तितिया ही आप उत्पन होने ना दे वेवेसाइक उत्थल पुत्थल तता आर्थिक मंदी की वज़े से परिवार के सदस्यों के खर्चों में भी कटोती आपको करनी पड़ सकती है जिससे बच्चे कुछ उदास हो सकते हैं इसलिए इस समय किसी पर भी अती विश्वास आपकी हानी का कारण बन सकता है सावदान रहें साथ इसाथ रुपय पेसे के मामलों में में किसी पर आप भरोसा ना करें दोस्तों साथ इसाथ यह समय रिस्थेदारों के साथ धन संबंदी लेन देन करने से आपसी संबंदों में में खटास उत्पन हो सकती है किरोध और आवेग में चलते कैई बार बनता बनता काम अंतिम चरण में अटक जाएगा इसलिए धहरें और सैयम से आपको काम लेने की आवश्चक्ता है दोस्तो साथि साथ आप अपने परिवार के जरूतों को नजर अंदाज ना करें आपका अपना कोई नजदी की मित्र ही जलन की भावना से कोई योजना या फिर साजिस रच सकता है दोस्तो साथे साथ यह समय धनके निवेस संबंदी निर्णे में काफी सोच विचार और पूरी जांच पड़तार कर लेने की आपको आवश्चक्ता है अन्यता आपको भारी हानी हो सकती है शावधान रहें दोस्तो बात करें आपके लव लाइफ की तो यह समय पती पतिनी के बीच चली आ रही गलत फैमियां और मत बेद समाप्थ होंगे तता परिवारिक माहुल उन्हें सुकद हो जाएगा परिवारिक वातावरण सुकद बना रहेगा घर के सवी सदस्यों का आपसी तालमेल घर में शकारत्मक उरजा को व्याप्त रखेगा साति सात जीवन साती के साथ संबंदों में और अधिक नज़दी की आएगी युवा वर्ग प्रेम प्रशंग तता सोसल मीडिया में अपना समय व्यार्थ ना करें घर का वातावरण सुकद रहेगा किसी पुराने मित्र से अचानक मुलाकात आपको खुसी और नई उरजा प्रदान करेगी दोस्तो यह समय घर में शुक शांती का वाता वनड़ रहेगा प्रेम संबंदों को परिवारिक शुकरती मिलने से मन में उमंग व्यखुसी रहेगी दोस्तो बात अगर आपके वेवेशाय और केरियर की करें तो यह समय आपकी उदारता तथा म्रदू भासी सुवभाब से वेपारिक संबंद और अधिक अच्छे बनेंगे परन्तु अपने प्रोडेक्ट की क्वाल्टी को लेकर और अधिक बहतर करना आपके लिए कर रखें कोई व्यक्ति इनका दुरुप योग कर सकता है दोस्तो यह समय वेपार में विस्तार की योजनाओं पर आप अधिक गंभीरता से काम लें माल बनाने के साथ साथ उसकी गुणवत्ता पर भी आपको अधिक ध्यान देनी की आवशक्ता है मार्कटिंग तथा जन सं हासिल कर पाएंगे दोस्तो साती सात यह समय आप वेवसाई के विस्तार संबंदी योजनाओं पर पुन विचार अवश्य करें कोई भी छोटे बड़े निर्णे लेते समय किसी का मार्क दर्सन वे सलाह आप अवश्य लें ओर्डर पूरा करने के चक्कर में क्वाल्टि के स सात समझोता आप ना करें नौकरी में अधिकारियों वे सकर्मियों के साथ संबंद आपके अच्छे बनेंगे दोस्तो नौकरी और वेपार में परिस्तितियां सामान नहीं रहेंगी कोई नया प्रोजेक्ट आरंब भी हो सकता है परन्तु बाहरी व्यक्ति पर भरोसा आप ना करें किसी भी प्रकार की समस्या को घर के बड़े बुजुर्गों वे वरिष्ट की सला द्वारा सुल्जाने की आप कोशिस करें दोस्तो नौकरी वेपार वेक कारोबार में कुछ थोस वे महत्पपूर्ण निन्ने लेने संबंदित योजनाए भी बनेंगी और इनका प वे टारगेट को पूरा करने का दवा भी बना रहेगा जिसका आपको बहुती डट कर सामना करना है दोस्तो बात अगर आपके स्वास्त की करें तो यह समय यत्रा के दोरान अपने खानपान वे दवाईयों का विशेस आप ध्यान रखें वर्तमान वातावरण की वज़े से अपना बचाव रखना आपके लिए अति आवश्चक है दोस्तो स्वास्त कुछ कमजोर रहेगा जोडों में दर्द जैसा कष्ट रह सकता है बादी वाले तथा गरिष्ट बहुजन का आप सेवन ना करें इस से बचें संतुलित आहार के साथ साथ वयाम और योगा जैसी च गहा तक हो सकती है साथ धन नहीं